नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं focus study with Abhi में। तो आप सभी को मेरा जय गुरु। तो आज हम लोग मॉक टेस्ट नंबर थ्री डिस्कशन करने वाले हैं, ठीक है ना, जिसमें आपको झारखंड जीके के टोटल 40 सवाल पूछे जाने हैं। देखिए 40 सवाल तो होंगे, लेकिन आप सभी को पता है जो हम लोगों का तरीका है, कम से कम इस 40 में कम से कम 150 सवाल आपको कंप्लीट करा लिए जाएंगे। मतलब तीन टेस्ट अगर हमने किए हैं तो मैं आपको कुछ दिखाऊं। देखिए अगर हमने तीन टेस्ट किया है, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर mock test one, mock test two, तो डेढ़ सौ सवाल यहाँ भी आपका मैंने करवाया, डेढ़ सौ सवाल यहाँ भी आपका मैंने करवाया, और आज हम लोग डेढ़ सौ सवाल कर रहे हैं, यानी कि तीन सौ और साढ़े चार सौ, चार साढ़े चार सौ क्वेश्चन, मतलब आप समझ रहे हैं बहुत मायने रखते हैं और एकदम आपका रिलेवेंट JSSC CGL के लिए है। आप खुद लगाइए, आपने लगाया भी है, बहुत सारे स्टूडेंट ने 2000, 2000 से ऊपर स्टूडेंट ने मॉक टेस्ट वन लगाया है, हज़ार स्टूडेंट से ऊपर आपके आपने मॉक टेस्ट टू लगाया है। तो और हमने यहाँ रखा भी है कट ऑफ तीस आपको लाने हैं। और आज का मैं आपको बताऊं तो आप मैक्सिमम टू मैक्सिमम, देखिए मैक्सिमम तो आप 40 में 40 लाने की कोशिश कर सकते हैं, लेकिन जो स्टूडेंट 26, 27 इससे ऊपर अगर सही कर रहे हैं, मतलब आपकी तैयारी बहुत अच्छी है। यकीन मानिए 26 से 27 अगर आप जा रहे हैं ऊपर, आपकी तैयारी अच्छी है। क्वेश्चन का लेवल ही मैंने अच्छा रखा है, अच्छे तरीके से मैंने क्वेश्चन को बनाया भी है, वो नहीं कि जहाँ से चीज़ें को उठा कर रख दिया। तो मॉक टेस्ट वन भी लगाइए, मॉक टेस्ट टू भी लगाइए, और आज मॉक टेस्ट थ्री में कमेंट करिएगा कि कितना सवाल आपका सही हुआ है। ईमानदारी पूर्वक कमेंट करके बताइएगा, मैं भी देखूँ कि आपकी तैयारी कितनी हुई है। इसके अलावा देखिए ये दोनों वीडियो तो आपको देखनी है ही, और उसके अलावा आपको देखिए जितने भी स्वतंत्रता सेनानी महत्वपूर्ण आपके रहे हैं, जहां दो से तीन सवाल आपके पूछे जाएंगे, इसको हमने कंप्लीट करवा दिया है। आर्ट एंड कल्चर आपको तीन घंटे की लेक्चर देखनी है, सात से नौ सवाल इस वीडियो से निकलेंगे आपके। झारखंड की जो योजना है करंट अफेयर से दो पार्ट हमने करवा दिए हैं, पार्ट टू है और एक आपको और भी यहाँ दिखेगा पार्ट वन, ठीक है। आप यहाँ पर मैंने नहीं लगाया तो पार्ट टू आपको मिल जाएगा और पार्ट वन भी मिल जाएगा। सारे वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। चीफ मिनिस्टर देखिए, आप जेएसएससी पीजीटी का पेपर देखें तो गवर्नर से क्वेश्चन बहुत डिटेल में हमने चीज़ों को करवाया। मैथ्स की भी टेस्ट सीरीज का सॉल्यूशन आपका चल रहा है, आप तीसरे टेस्ट के सॉल्यूशन को भी ले लिए हैं, और यहाँ पर जो ऑफिशियल डाटा जो खनिज के रहे हैं, इसके पार्ट टू वाली वीडियो नेक्स्ट आपकी वही वीडियो होगी। तो ये सारी चीज़ों को भी आप लगाइए ज़रूर से, बहुत इंपॉर्टेंट है। खास करके मैथ्स का सॉल्यूशन आप देखिए यूट्यूब चैनल पर कराया जा रहा है, और जो हम लोगों का मॉक टेस्ट चल रहा है, ठीक है ना, हमारे जो प्लेटफॉर्म पे देखिए जो झारखंड जीके में आप जो देख रहे हैं, ये आप लोग का पूरा का पूरा हर टॉपिक से सवाल आपको 40 हमने लिया है, ठीक है ना। अब करंट अफेयर में भी आपको 10 सवाल मैंने यहाँ आज के कम से कम सात से आठ सवाल आज आपको मैंने डाले हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं, ज़रूर से कंप्लीट करना है। और इसके अलावा आपको मॉक टेस्ट भी हमारा आज आप, आपको लगाना है भाई। देखिए ना, देखिए टेस्ट ट्वेल्व जो हमने कम लाइव कर दिया है, उसमें आपके मार्क्स हो सकते हैं थोड़े से कम आएंगे, तो परेशान नहीं होना, डिमोटिवेट भी नहीं होना। मैं एक वीडियो बनाऊंगा कि जो टेस्ट में इनरोल स्टूडेंट्स है, बहुत क्वालिटी कंटेंट है भाई। देखिए लेवल बहुत अच्छा हमने रखा, जब आप एग्जाम में बैठेंगे तब आपको जेएसएससी का सवाल जब आप बनाएंगे तब आपको फील होगा वाकई हमारी तैयारी बहुत अच्छी थी, ठीक है ना। इसलिए बाकी चलिए आज की वीडियो को आप लोग ज़रूर प्यार दीजिएगा। अगर मेहनत अच्छा लगता है तो आप लाइक, दोस्तों तक शेयर करिएगा और कमेंट करके हमें अपना मार्क्स ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो चलिए आज की क्लासेस हम लोग स्टार्ट करते हैं। आप सभी को मेरा जय गुरु। तो चलिए भाई, और दूसरी टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लेना है, ठीक है ना। सारा टेलीग्राम ग्रुप में आपको पीडीएफ और वीडियो का लिंक भी आपको मिल जाएगा। जे सारे वीडियो जितने भी है सारे वीडियो के लिंक आपको वहीं पर मिलेगी। चलिए पहला सवाल, और देखते हैं कितने स्टूडेंट इनके सही उत्तर को आप में से बना पाते हैं। देखिए बाइलिंगुअल टेस्ट होगा ये, एकदम टेंशन नहीं लेना, एक्सप्लेनेशन भी बाइलिंगुअल होंगे वो, लेकिन हमने हमारे एप्लीकेशन में, तो जो लोग लगाना चाहते हैं तो एप्लीकेशन को इंस्टॉल करिए ज़रूर से ज़रूर, और हर एक एक मॉक टेस्ट को एनालिसिस के साथ चीज़ों को कंप्लीट करते जाइए। देखिए पहला सवाल जो आपसे पूछा गया है, ठीक है ना, मैं कलर चेंज कर दूं। देखिए पहला सवाल जो आपसे पूछा गया है वो पूछा गया है करंट अफेयर का। भारत के 100 ताकतवर लोगों की सूची में झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जो हैं वो किस स्थान पर हैं, ठीक है ना। अच्छे सवाल हैं और लेटेस्ट क्वेश्चन भी है आपका। तो देखिए इसका सही उत्तर आपको पता होना चाहिए सिक्सटी फोर्थ, यानी कि चौंसठवें स्थान पर आपके झारखंड के चीफ मिनिस्टर हैं, यानी कि चौंसठवें स्थान पर, ठीक है। इसमें कोई एक्सप्लेनेशन की नीड नहीं है, करंट अफेयर का सवाल है ये। दूसरा सवाल आपका, दूसरा सवाल पूछा गया है कि झारखंड के वर्तमान राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन को शपथ किसने दिलवाए हैं, ठीक है ना। Who administered the oath to CP Radhakrishnan as the governor of Jharkhand. तो ये क्वेश्चन आपका मैंने पीजीटी से ही लिया है, मेनली एक ही क्वेश्चन मैंने लिया है, बहुत अच्छा लगा, शानदार सवाल लगा ये, और मैं सोच रहा हूँ कि शायद आपके कुछ सवाल आपको रिपीट भी होंगे, तो मैं इसी में आपका करवा भी दूंगा। तो ऑप्शन है संजय कुमार मिश्रा जी, रवि रंजन, अनिरुद्ध बोस और अपरेश कुमार सिंह। देखिए मैक्सिमम स्टूडेंट, हालांकि जेएसएससी ने तो ये ऑप्शन में डाला ही नहीं था, डालते तो बहुत सारे स्टूडेंट और भी गलती करते, इसलिए मैंने डाला है कि आप गलती करिए। आप सभी को पता है जो गवर्नर होते हैं, गवर्नर को शपथ ग्रहण कौन दिलाता है, तो चीफ जस्टिस आपके दिलवाते हैं, ठीक है, मुख्य न्यायाधीश। जब आपके चीफ, जब आपके सीपी राधाकृष्णन जी जब गवर्नर बन रहे थे तो वो जो डेट था आठ अट्ठारह फरवरी 2023। अब ये सब बहुत डिटेल में हमने कवर करवाया है, जो मैंने अभी आपको यहाँ बताया, झारखंड के गवर्नर जो सीएम के वाली जो ये सब वीडियो है, ये सब देखिए, ये सारा सवाल का जवाब आपको यहीं मिलेगा। तो जब ये शपथ ग्रहण ले रहे थे तो वो जो डेट था आपका 18 फरवरी 2023, लेकिन संजय कुमार मिश्रा जी जो चीफ जस्टिस बनते हैं वो आपका डेट था 20 फरवरी 2023, ठीक है। तो इस समय जो एक्टिंग जो चीफ जस्टिस थे वो कौन थे, आपके अपरेश कुमार सिंह थे। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है, इसका सही उत्तर हो जाएगा अपरेश कुमार सिंह ने ओथ दिलवाई थी सीपी राधाकृष्णन जी को, ठीक है। आगे चलते हैं। अच्छा कुछ चलिए इसमें जो भी एक्सप्लेनेशन है राधाकृष्णन जी के बारे में। देखिए झारखंड में अभी तक जो बने हैं राज्यपाल वो ग्यारहवें नंबर के आपके होंगे सीपी राधाकृष्णन जी, लेकिन कब, जब आप कार्यवाहक राज्यपाल को इंक्लूड करेंगे तब। अब ये सब क्या चीज़ें हमने बता रखा है क्लासेस में, जो मैंने अभी बताया कि वो सारी वीडियो आपको देखनी है। प्रथम राज्यपाल कौन रहे हैं, तो प्रभात कुमार जी रहे हैं, और किसके टेन्योर में, तो बाबूलाल मरांडी, यानी कि उस समय चीफ मिनिस्टर कौन थे। इस तरह के सवाल पूछे जाएंगे आपको, याद रखिएगा।
और अगर अभी बात किया जाए जो सीपी राधाकृष्णन जी जब बने तो, तो कौन थे चीफ मिनिस्टर? हेमंत सोरेन जी। नियुक्ति किसने दिलवाई थी? तो राष्ट्रपति के आर नारायण जी के द्वारा इनको नियुक्ति दिलाई गई थी, अपॉइंटमेंट दिलाई गई थी। किनको? प्रभात कुमार जी को, ठीक है। इनका जो टेन्योर रहा है 15 नवंबर 2000 से लेकर 3 फरवरी 2002 तक। पहले आपके राज्यपाल रहे हैं, इसलिए यह पॉइंट आपको याद रखना है इतना सारा कुछ। लेकिन इसके अलावा भी बहुत कुछ है जो मैंने वहाँ बताया, ये वीडियो में जितना हो सकता मैं करूँगा। एकमात्र और प्रथम कार्यवाहक राज्यपाल का अगर नाम पूछा जाए तो क्या होगा आपका? विनोद चंद्र पांडे जी। इस समय जो ये थे क्या थे? बिहार के राज्यपाल थे, और साथ के साथ झारखंड में भी ये कार्यवाहक राज्यपाल बनाए गए थे विनोद चंद्र पांडे जी। केवल और केवल कितने दिनों के लिए? 10 दिन के लिए। सबसे मिनिमम डेज जो राज्यपाल के तौर पर रहे वो कौन थे? तो विनोद चंद्र पांडे जी ही थे। 4 फरवरी से लेकर 14 जुलाई तक, ठीक है ना, 4 फरवरी से लेकर के 14 जुलाई 2002 तक। माफ़ करिएगा, वो चीफ मिनिस्टर का मैंने 10 दिन बोल दिया था। इनका टेन्योर आप देख सकते हैं 4 फरवरी से 14 जुलाई 2002 तक। सबसे मिनिमम टेन्योर रहा है राज्यपाल में तो कौन थे? विनोद चंद्र पांडे जी का ही था। इनको नियुक्ति किसने दिलवाया था? तो के आर नारायण जो राष्ट्रपति थे उस समय, और चीफ मिनिस्टर कौन थे उस समय? तो बाबूलाल मरांडी। बाकी आप यहाँ देख सकते हैं पूरी जानकारी जो है झारखंड राज्यपाल की हर तरह के सवाल को बता दिया गया है, ठीक है। वीडियो देख लीजिए, फ्री अपलोडेड है यूट्यूब पर, जो मैं आपको बताया हूँ, और इसकी लिंक आपको कमेंट सेक्शन में और डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी। चलिए, बहुत सुंदर सवाल और मोस्टली चांसेस है कि आपको एग्जाम में ये पूछा जाएगा ही जाएगा। आपसे पूछा गया है कि एक योजना है समर योजना, ठीक है ना, इसका फुल फॉर्म आपसे पूछा गया। तो देखिए इसका फुल फॉर्म जो होता है strategic action for alleviation of malnutrition and anaemia reduction. तो देखिए ऑप्शन आपका जो डी है ये इसका सही होगा। यहाँ मैन्युफैक्चरिंग लिख दिया गया है, यहाँ मलेरिया लिख दिया गया है, यहाँ मिजल्स लिख दिया गया है, यहाँ माल न्यूट्रिशन, तो माल न्यूट्रिशन ही इसका सही उत्तर होगा। समर का सही ऑप्शन क्या है? Option D. चलिए कुछ बातें यहाँ जान लेते हैं इस योजना के बारे में जो यहाँ बताई गई है आपको। देखिए इस योजना के अंतर्गत राज्य में गांव-गांव से, ठीक है ना, जो घर से कुपोषण एवं अनीमिया से ग्रसित बच्चे, किशोरियों, युवतियों और गर्भवती महिलाओं की क्या की जाएगी, एक पहचान की जाएगी, सूची बनाई जाएगी और उन सूची में शामिल सभी जो भी कुपोषण से या अनीमिया से जो भी रोगी होंगे, चाहे वो बच्चे हो, चाहे किशोरी हो, चाहे युवतियाँ हो या गर्भवती महिलाएं हो, उनको क्या किया जाएगा, उनके निकटतम आंगनवाड़ी पर उनकी जांच कराई जाएगी समर योजना के तहत। तो इसका फुल फॉर्म याद रखेंगे, option D, strategic action for alleviation of malnutrition and anaemia reduction. अगला सवाल बहुत खूबसूरत सवाल और ये योजना से रिलेटेड सवाल है, तो योजना से आपका सवाल बनेगा ही, और हमने योजना के करंट अफेयर वाले सेक्शन में डिस्कशन भी इसको किया है, कल ही हमने करवाया इसका डिस्कशन यूट्यूब पे। देखिए पूछा गया है कि how much provision has been made by the Jharkhand government under the Guruji students credit card scheme में, ठीक है ना, झारखंड सरकार द्वारा 2023 में गुरुजी स्टूडेंट्स क्रेडिट कार्ड योजना के तहत कितना रुपये का प्रावधान किया गया, तो कितना रुपये का प्रावधान किया गया था, 26 करोड़ 13 लाख रुपए का, ठीक है ना। ऑप्शन देखिए मैंने इतना अच्छा रखा है कि आप कंफ्यूज कर जाइएगा, 26 करोड़ 23 लाख रुपया, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पे आपको लगेगा तेरह लाख रुपए से आप याद रखिएगा तो यहाँ छत्तीस करोड़ तेरह लाख रुपए टिक करके आ जाइएगा आप, तो ये भी गलती हो जाएगा। तो गलती करने के बहुत चांसेस आपको मैं दिया हूँ और ऑप्शन इसका सही होगा सी, छब्बीस करोड़ तेरह लाख रुपए। अभी इस योजना के बारे में डिटेल जानकारी ले लेते हैं, हालांकि कल भी हमने बताया था। झारखंड गुरुजी क्रेडिट कार्ड योजना के तहत आर्थिक रूप से कमजोर जो आयु वर्ग के परिवार के छात्र हैं उनकी शिक्षा पूरी कराने के लिए सरकार द्वारा ऋण की सुविधा उपलब्ध करवाई जा रही है, जिसके लिए योजना के बेहतर संचालन हेतु सरकार द्वारा वर्ष 2023 के लिए योजना में 26 करोड़ 13 लाख रुपए की शिक्षा बजट का प्रावधान किया गया है। ठीक है ना, चीज़ें क्लियर है। और इस योजना का जो नियम के अनुसार स्टूडेंट अधिकतम कितने जो लोन ले सकते हैं, तो 10 लाख रुपए की शिक्षा में लोन ले सकते हैं। और लाभार्थी के लिए जो द्वारा जो दिए गए लोन को 15 वर्ष के अवधि के अंदर चुकाना भी होगा। चलिए अगले सवाल पे आते हैं। ये सब हमने कल बहुत डिटेल डिस्कशन कर लिया, इसलिए थोड़ा ऊपर से निकले हमने जल्दी में। अगला सवाल भी आपके करंट अफेयर के स्कीम से, दो सवाल हमने स्कीम से पूछा है। गुरुजी किचन योजना का उद्देश्य क्या है? गुरुजी किचन योजना, अब याद देखिए कल भी हमने करवाया था, आपको होगा आपको याद तो बढ़िया बात है, नहीं याद है तो कोई बात नहीं, उससे भी अच्छी बात है। तो इसका जो उद्देश्य है झारखंड के बेरोजगार युवाओं को रोजगार मुहैया कराना, दूसरा झारखंड के गरीब परिवार को मुफ्त खाना उपलब्ध कराना, उसके बाद झारखंड की महिलाओं के लिए पाँच रुपये में भोजन उपलब्ध कराना, या सरकार गरीब लोगों के गरीब लोगों को पाँच रुपये में भोजन उपलब्ध कराएगी। तो ऑप्शन डी जो है सटीक होगा इसका सही आंसर, पाँच रुपये में गरीब लोगों को, ना कि महिलाओं को केवल। देखिए इतना अच्छा मैंने क्वेश्चन बोला ना भाई, क्वेश्चन कहीं से कॉपी पेस्ट किया ही नहीं गया। अब हो सकता है आपकी कहीं और भी किताब में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, गुरुजी किचन योजना तो पूछा जाएगा, इंपॉर्टेंट है, लेकिन ऑप्शन देखिए ना, ऑप्शन की खासियत देखिए आप, इसलिए ऑप्शन की भी खूबसूरती रखा है मैं ताकि आप गलती करें। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, गुरुजी किचन जो योजना, इसका उद्देश्य क्या है, सरकार जो है गरीब लोगों को पाँच रुपये में भोजन उपलब्ध कराएगी। आइए इसके बारे में कुछ जान लें गुरुजी किचन योजना के बारे में। झारखंड बजट 2021 पेश करते हुए जो आपके एफएम यानी कि जो फाइनेंस मिनिस्टर रामेश्वर उरांव जी जो थे, उन्होंने गुरुजी रसोई योजना शुरू करने की घोषणा की थी। ठीक है, इस योजना में सरकार गरीब लोगों को पाँच रुपये में भोजन उपलब्ध कराएगी। इस योजना के अंतर्गत अंतर्गत इस योजना के अंतर्गत वर्तमान में चलाए जा रहे दाल भात केंद्रों को अतिरिक्त केंद्रों की भी स्थापना की जाएगी और भी बहुत सारे जिले में जो है दाल भात केंद्र की स्थापना की जाएगी, केंद्र बनाए जाएंगे, पाँच रुपये में आपको प्रोवाइड कराया जाएगा खाना। ठीक है, आगे चलते हैं। In which district of Jharkhand is Manohar Manoharpur located? Manoharpur Jharkhand के किस जिले में स्थित है? बहुत इंपॉर्टेंट क्षेत्र है आपका मनोहरपुर, और ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट भी है। तो देखिए मनोहरपुर जो आपका किस जिले में आता है, तो पश्चिम सिंहभूम में जिले में आता है। खासियत इस क्षेत्र की क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट बात तो यहाँ पे कि झारखंड में अगर बात किया जाए, जो भी खनिज की बात करते हैं आप, तो प्रचुर मात्रा में ऑलमोस्ट सारे खनिज यहाँ मिलेंगे, चाहे आयरन ओर्स की बात कर ले आप, चाहे तांबे की बात करें, मतलब मैक्सिमम मैक्सिमम और आप समझिए यहाँ पर मिलते हैं। क्योंकि ये जो एरिया आप देख रहे हैं मनोहरपुर वाला एरिया, यहाँ पर जो चट्टान मिलता है, कौन सा चट्टान, तो धारवार क्रम की चट्टानें मिलती है। और ख़ास करके अगर मैं बताऊं आपको, अगर झारखंड की मैप बना करके, और इधर आपका नीचे उड़ीसा। तो ये वाला जो बेल्ट आप देख रहे हैं ना, ये बेल्ट मतलब समझिए दुनिया का सबसे बड़ा बेल्ट है जो प्रचुर मात्रा में आपका यहाँ पर प्रोडक्शन होता है खनिज की, ठीक है। तो उसमें आपका जो मनोहरपुर है, आपसे पूछा गया सवाल में कि ये झारखंड के किस जिले में स्थित है, तो पश्चिम सिंहभूम में है, ठीक है। आगे आपका अगला सवाल पूछा गया है 2021-22 के दौरान झारखंड में बॉक्साइट का कितना प्रतिशत उत्पादन हुआ है। कंफ्यूजन होगा आपको, हालांकि हमने वीडियो में बताया था 8.04%, इसलिए मैंने ऑप्शन रखा ही नहीं 8.04%। अब देखते हैं अगर ऐसी ऑप्शन ना रहे तो आप किसको टिक करके आएंगे, तो इसको आपको टिक करना है 8%। कुछ इंपॉर्टेंट डाटा है, लेकिन इस डाटा से इतना मैंने जो आज एक्सप्लेन किया उससे होगा नहीं, आपको वीडियो देखना ही पड़ेगा झारखंड की खनिज का पार्ट 1 और पार्ट 2 भी आपको आएगा अगले दिन। लेकिन फिर भी मैंने बताया है बॉक्साइट से रिलेटेड जितनी भी फैक्ट हो सकती है। देखिए तो यहाँ बताया गया क्या कि दो हज़ार इक्कीस बाईस में दो हज़ार इक्कीस बाईस में बॉक्साइट का उत्पादन 22.49 मिलियन टन हुआ था भारत में, ठीक है ना। भारत में कितना उत्पादन हुआ बॉक्साइट का, 22.49 मिलियन टन। और ये जो उत्पादन आप देख रहे हैं केवल और केवल 6 राज्यों में उत्पादन हुआ था, जिसमें से झारखंड भी शामिल है। और उसमें झारखंड का कौन सा स्थान रहा, तो तीसरा स्थान रहा। पहला, दूसरा, चौथा, पांचवा, छठा भी याद रखना है, कितना हुआ वो भी याद रखिएगा, हमने बता रखा। जिसमें झारखंड का कितना प्रतिशत रहा, 8% रहा, 8.04%। इसके बाद 1 अप्रैल 2015, देखिए जो अभी अगर बात किया जाए रिजर्व की, जब हम बात कर रहे हैं तो 2015 का ही रिपोर्ट अभी चलता है। भंडार की बात की जाए, रिजर्व की बात की जाए तो 5 साल 10 साल की गैप में ही रिपोर्ट आती है। तो 1 अप्रैल 2015 के रिपोर्ट के अनुसार झारखंड में खनिजों के भंडार में बॉक्साइट का जो स्थान है वो 5वां स्थान है। कितना रिजर्व है झारखंड में बॉक्साइट, तो 230 मिलियन टन। 2022-23 आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार सबसे अधिक उत्पादन कोयले का किया गया, ठीक है ना। झारखंड में कौन से खनिज का उत्पादन सबसे ज़्यादा हुआ, कोयले का, कितना, 126 मिलियन टन। और अगर बात की जाए बॉक्साइट की तो आप देख सकते हैं बॉक्साइट जो है कितना उत्पादन हुआ है, बॉक्साइट का उत्पादन हुआ 1.06 मिलियन टन उत्पादन हुआ, ठीक है। आगे बात करते हैं, देखिए बॉक्साइट जो का जो उत्पादन हुआ है विश्व में भारत का रैंक क्या रहा, भारत जो बॉक्साइट का प्रोडक्शन किया है छह राज्यों से मिलकर के कितना रैंक में आ रहा है, तो 6th rank में आता है भारत। अगर इंडिया के रिस्पेक्ट में बात की जाए, ठीक है ना, तो भंडार में, वो भी भंडार में, अगर पूरा भंडार जो है इंडिया में, उस भंडार में झारखंड का कौन सा स्थान है, तो झारखंड 7वें स्थान में आता है बॉक्साइट में। यानी कि बॉक्साइट की जो भी भंडार है झारखंड में, इंडिया के रिस्पेक्ट में बात किया जाए तो कौन सा स्थान होगा, 7वां स्थान होगा। और बॉक्साइट से क्या निकलता है आपको पता है, बॉक्साइट ओर से आपको एल्युमिनियम मेटल्स की प्राप्ति होती है। उसके बाद अगला जो पॉइंट है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका, ये भी पॉइंट मैं थोड़ा सा जूम इन करूं। <clears throat> झारखंड में बॉक्साइट का जो सर्वाधिक उत्पादन है वो कौन सा क्षेत्र है झारखंड का, तो पाट वाला क्षेत्र। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है कि मैप नहीं है, मैं मैप बना करके चीज़ों को दिखाऊंगा, ठीक है ना भाई। <clears throat> ये हो गया आपका झारखंड का मैप। तो ये जो आप देख रहे हैं ये ट्रायंगुलर एरिया में आपका पूरा का मध्य रांची वाला थोड़ा सा पार्ट ले लीजिए, ये गुमला वाला क्षेत्र हो गया, लोहरदगा वाला क्षेत्र, ये हो गया पाट क्षेत्र, ठीक है ना। और राजमहल वाला क्षेत्र में खास करके साहेबगंज और गोड्डा में भी आपको क्या है देखने को मिलता है। तो झारखंड में अगर क्षेत्र पूछेगा तो पाट क्षेत्र और राजमहल क्षेत्र, और जिला खास करके पूछ लेगा तो गुमला, लोहरदगा और पलामू, ठीक है ना, इन क्षेत्रों में। और राजमहल क्षेत्र में कौन सा जिला, साहेबगंज और गोड्डा, गोड्डा में आपको देखने को मिलता है बॉक्साइट का, ठीक है, सर्वाधिक उत्पादन। झारखंड के जो मूरी है, ठीक है ना, झारखंड का जो मूरी है उसमें आपका एक आपका जो संयंत्र कंपनी हो गई, ठीक है ना, इंडस्ट्री हो गई हिंडाल्को, ठीक है ना। इस हिंडाल्को इंडस्ट्री में ही आपका बॉक्साइट गलाने का संयंत्र है जो मूरी में स्थित है। और पूरी जानकारी के लिए झारखंड खनिज की हर तरह के सवाल को यहाँ पर बताया गया है, वीडियो देख लीजिए, फ्री में अपलोडेड है यूट्यूब पर, जो मैं आपको बताते आ रहा हूँ स्टार्टिंग से। <clears throat> अगला सवाल, आठवां सवाल पूछा गया है, चंडूला सिमला सिमल गोड़ा स्टोन क्लिप परियोजना का संबंध किस जिले से है? ये भी इकोनॉमिक्स का सवाल। अभी हम लोग इकोनॉमिक्स के तीन चार सवाल देख लिए हैं, ठीक है ना, ये आपका चौथा सवाल है, ठीक है। चंडूला सिमल गोड़ा स्टोन क्लिप परियोजना का संबंध किस जिले से अगर आपसे पूछा जाएगा तो ये दो डिस्ट्रिक्ट को कवर करता है, एक तो साहेबगंज और एक पाकुड़, ठीक है ना, ये याद रखना है। स्टोन क्लिप, स्टोन क्लिप के लिए जो चंडूला सिमलोक जो स्टोन क्लिप है उसके लिए चलाया जाता है, साहेबगंज और पाकुड़ इन दोनों डिस्ट्रिक्ट को ये कवर करता है ये परियोजना, ठीक है ना। और खास करके अगर एग्जैक्ट जगह अगर आपसे पूछ लेगा ना तो आप याद रखिएगा बरहरुआ, ठीक है ना, बरहरुआ, बरहरुआ जगह जो है वहाँ पर मेन इस परियोजना का मेन इम्पैक्ट है, मेन क्षेत्र की बात की जाए। लेकिन ये कौन कौन से दो जिले को भी ये कवर करती है, साहेबगंज और पाकुड़ को। देखिए ये जो योजना आपको चलाई जाती है जे एस एम डी सी के द्वारा, ठीक है ना, Jharkhand state mineral development cooperation की तरफ से कई सारे परियोजनाएं चलाई जाती है। मैंने आपको बताया भी है, ग्रेनाइट के लिए ग्रेनाइट पॉलिशिंग परियोजना चलाई जाती है आपके तपुदाना, सॉरी तुपुदाना जो रांची में स्थित है वहाँ पे, ठीक है ना। कोयले के लिए सिकमी स्थान में आपका सिकमी कोयला परियोजना चलाया जाता है। सिकमी कहाँ स्थित है? लातेहार में। खैर ये सब वीडियो खनिज वाले आप वीडियो देखिए। आगे चलते हैं, नौवां सवाल, रूबी माइका के बारे में पूछा गया सवाल कि ruby mica is found the most in Jharkhand. Easy सवाल, सबसे इजी सवाल आज के टेस्ट का ये। झारखंड में सबसे अधिक रूबी अभ्रक पाया जाता है। देखिए इस तरह का सवाल पूछने में मज़ा नहीं आता, लेकिन पूछना पड़ता है क्योंकि आप लोग हताश ना हो जाएं, इसीलिए। इसका सही उत्तर होगा कोडरमा, लेकिन इसके बारे में डिटेल जानकारी जब आपको देंगे तो आपका मन प्रसन्न हो जाएगा, ठीक है ना। असली मकसद आपका यही है वीडियो देखने का। अबरक जो है बहुत तरह के, देखिए अबरक के भी बहुत तरह के टाइप्स होते हैं, लेकिन झारखंड में खास करके अबरक में जो आपका होता है रूबी अबरक, ठीक है ना, सबसे ज़्यादा मिलता है, प्रसिद्ध है। झारखंड में बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है रूबी अबरक। कोडरमा जिला की जो झुमरी तलैया इलाका है वहाँ पर रूबी अबरक अधिक मात्रा में पाया जाता है। इसके बाद गिरिडीह के गांवा में और तीसरी और देवरी, ये जो स्थान आपको बताया गया कहाँ स्थित है, गिरिडीह में।
यहाँ भी आपको रूबी अबरक और कोडरमा के झुमरी तलैया में बहुत अधिक पाया जाता है। और पहले स्थान में कोडरमा, दूसरे स्थान में गिरिडीह और तीसरे स्थान में आपका हजारीबाग में मिलता है। अगर सीक्वेंस अरेंज करने आ जाए, रूबी अबरक की मात्रा प्रचुर मात्रा मिलती है, सीक्वेंस कौन सा सही है, तो पहले में क्या लिखेंगे कोडरमा, दूसरा में क्या लिखेंगे आप गिरिडीह और तीसरा में आप क्या लिखेंगे हजारीबाग, ठीक है। देखिए झारखंड में अगर बात किया जाए माइका का रिजर्व, ठीक है, तो जो या फिर भंडार बोला जाए तो झारखंड का कौन सा स्थान आता है, तो दसवां स्थान है। कितना टन है, तो 1660 टन इसका भंडार है झारखंड में। कौन से स्थान पर है, दसवें स्थान पर है। और कोडरमा को भारत की अवरक की राजधानी भी कहा जाता है। That's all. आगे चलते हैं दसवां सवाल पे। दसवां सवाल आपका करंट अफेयर का सवाल है ये भी, और ये जो सवाल आपको जो बताया गया है क्या है, चलिए देखते हैं। निम्न में से किस क्षेत्र में अतुलनीय योगदान के लिए डॉक्टर जानुम सिंह सोहाई को पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, ठीक है ना, यानी कि आपका पुरस्कार वाला क्षेत्र से क्वेश्चन है ये, और इसमें बहुत इंपॉर्टेंट चांसेस है कि आपको देखने को मिलेंगे। मैंने पूरा डिटेल बता दिया है इसके एक्सप्लेनेशन में। तो डॉक्टर जानुम सिंह सोहाई का संबंध किस क्षेत्र से था जब उनको पद्मश्री पुरस्कार है, या फिर इनका संबंध किस क्षेत्र से है, तो याद रखिएगा साहित्य एवं शिक्षा से। अब मैं आपको पूरा डिटेल बता देता हूं कि झारखंड में जो भी पद्मश्री प्राप्त व्यक्तित्व है 2023 लेटेस्ट अभी याद रखना है, 2023, 2022, 2021 की, और 2020 भी याद कर लीजिएगा। एक तो डॉक्टर जनुम सिंह सोहाय हो गए साहित्य एवं शिक्षा में, 2022 में गिरिधारी राम गोंजू को मिला है साहित्य और शिक्षा में, 2021 में छुटनी देवी जो समाज सेवा से संबंधित है इनको मिला है, और 2020 में दो नाम याद रखना है, मधु मंसूरी हंसमुख जिनका संबंध कला से है, और 2020 में गुरु शशधर आचार्य जिनका संबंध कला से। देखिए कैसे पूछा जा सकता है, डॉक्टर जनुम सिंह सोहाई को जो 2023 में मिला, कब मिला ये भी पूछेगा डेट, या फिर किस सम, किस क्षेत्र से संबंधित है, या फिर आपको चार नाम दे करके एक नाम आपको कुछ ऐसा दे दिया जाएगा, पूछा जाएगा इनमें से किसे पद्मश्री पुरस्कार नहीं मिला, ठीक है, झारखंड के कौन से विभूति है जिनको पद्म पद्मश्री पुरस्कार नहीं मिला, इस तरह से पूछा जा सकता है, या फिर उनका किस सेक्टर से ये बिलोंग करते हैं, समाज सेवा से, साहित्य और शिक्षा से, या कला से संबंधित है, या कौन सा ईयर, ये आप याद रखिएगा। ईयर आप एटलीस्ट चार ये याद रखिएगा 2020 तक। बाकी ये आप इसलिए याद रखिएगा कि आपसे पूछा जा सकता है कि डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी जो पद्मश्री पुरस्कार से जिनको सम्मानित किया गया था, इनका संबंध किस क्षेत्र से है, स्वास्थ्य से क्षेत्र से संबंध है, ईयर नहीं पूछा जाएगा। बुल्लू इमाम समाज सेवा से संबंधित है, जमुना टुडू समाज सेवा से, Mukund Nayak very very important कला क्षेत्र से संबंधित है। 2015 में अशोक भगत को मिला है समाज सेवा, very very important. Deepika Kumari very very important, 2016 में खेल से मिला है। सीमन हुआ पर्यावरण के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। प्रेमलता, देखिए ये याद रखिएगा पर्यावरण वाला, ये इंपॉर्टेंट है। प्रेमलता अग्रवाल का संबंध किससे है, तो खेल से है। डॉक्टर रामदयाल मुंडा कला से, महेंद्र सिंह धोनी खेल से संबंधित है, और मंगला प्रसाद महतो कला से संबंधित है। तो 2008 में अगर बात किया जाएगा तो ये वाला ईयर याद रखिएगा, मंगला प्रसाद मोहंती को कब मिला था, तो 2008 में मिला था। और बाकी एक याद रखिएगा ईयर 2000 वाला, डॉक्टर परशुराम मिश्रा जी को साइंस एंड इंजीनियरिंग, ठीक है, ये पूरा इंपॉर्टेंट याद रखिए। गुरु केदारनाथ साहू का संबंध कला में है।
तो देखिए खास करके खेल में याद रखिएगा, एक तो महेंद्र सिंह धोनी हो गया, प्रेमलता अग्रवाल हो गए, दीपिका कुमारी हो गई, ये तीनों का याद रखना है आपको। 2016, महेंद्र सिंह धोनी 2009 आपको याद ही होगा, और 2013 में प्रेमलता अग्रवाल को, ठीक है, इतना आपको याद रखना है। अगले सवाल पर अब हम लोग आते हैं। अगला सवाल क्या पूछा गया, मैं हिंदी में ही पढ़ लेता हूँ कि दीपिका कुमारी ने किस वर्ष राष्ट्रमंडल खेल में स्वर्ण पदक प्राप्त की थी। ठीक है, मैं इंग्लिश में देख लीजिए आप लोग, ठीक है, अब मैं जूम आउट कर रहा हूँ। तो 2010 वो वर्ष था जिसमें आपको ये दीपिका कुमारी जो पुरस्कार भी जीती है भाई 2016 में पद्मश्री पुरस्कार, ठीक है ना, और राष्ट्रमंडल खेल में स्वर्ण पदक ये कब जीती थी, 2010 में जीती थी। देखिए ये सब फैक्ट एकदम आपको याद रखना है, इन सब फैक्ट से आपको खेलना है एकदम। अब कुछ चीज़ें जान लेते हैं दीपिका कुमारी से संबंधित, कौन से खेल से संबंधित है, तीरंदाजी खेल से संबंधित है। 2012 में इनको अर्जुन पुरस्कार मिला है, 2016 में पद्मश्री पुरस्कार मिला है, 2010 में राष्ट्रमंडल खेल में स्वर्ण पदक जीती है और 2021 में तीरंदाजी विश्व कप में स्वर्ण पदक ये विजय सम्मानित इनको किया गया 2021 में। अब mines related to copper industry, अच्छा देखिए तांबा उद्योग से संबंधित जो माइंस है इसमें से बताना है कौन सही है कौन गलत है। तांबा जो उद्योग है से संबंधित मतलब कि माइंस का नाम आपको बताना है जहां आपका तांबा का प्रोडक्शन होता है। तो मूसाबनी जो माइंस है वो यहाँ पर घाटशिला माइंस, पा, पाथरगोड़ा माइंस और नवामुंडी माइंस, ठीक है। देखिए भाई गलती नहीं करना आपको, मैंने ऑप्शन बड़ा खूबसूरत रखा ही है इसलिए तो बोल रहा हूँ गलती नहीं करना। केवल ए बी सी है आपका, ठीक है, नवामुंडी नहीं है माइंस, ठीक है ना, याद रखना आपको। नवामुंडी माइंस किस लिए आप कमेंट करके हमें बताइए, ठीक है, अगर आपको पता है तो, बाकी हम बताएंगे अगले पार्ट टू में खनिज वाली वीडियो में। तो देखिए मूसाबनी माइंस हो गया, घाटशिला माइंस हो गया, पाथरगोड़ा माइंस, इन तीनों माइंस में आपको जो आपकी आईसीसी है, ठीक है ना, इंडियन कॉपर कॉरपोरेशन, ये क्या करती है, कॉपर ओ कॉपर जो तांबा होता है ना, तांबा का क्या करती है, प्यूरिफाई करती है, ठीक है ना। तो ये माइंस, तीनों माइंस जो है संबंधित है किससे, तांबा उद्योग से संबंधित है। मूसाबनी माइंस, घाटशिला माइंस और पाथरगोड़ा माइंस। तेरहवां सवाल आते हैं अब। थर्टीन सवाल क्या पूछा गया इस पे बात करते हैं, वन रिपोर्ट से है शायद आई थिंक। चलिए अच्छा सवाल ये भी। क्वेश्चन क्या पूछा गया बात करते हैं। 2021-22 की रिपोर्ट के अनुसार झारखंड खनिज उत्पादन की वृद्धि में पिछले साल के आधार पर कौन से स्थान पर रहा है। मतलब ये 2021-22 की रिपोर्ट के अनुसार झारखंड, ये मिनरल्स का ही क्वेश्चन है <clears throat> यानी कि अर्थव्यवस्था से। 21-22 की रिपोर्ट के अनुसार झारखंड जो है खनिज उत्पादन के वृद्धि में पिछले साल के आधार पर कौन से स्थान पर रहा, तो दूसरे स्थान पर रहा है। आपको पता होना चाहिए, होना क्या चाहिए पता होगा ही क्योंकि मैंने बहुत डिटेल बता रखी है इसके बारे में। तो आगे बढ़ते हैं, कोई मतलब नहीं बनता है। <clears throat> चलिए भाई अगला सवाल क्या बोला गया है, अगला सवाल आपसे पूछा गया है कि भूगोल से क्वेश्चन पूछा गया आपका, झारखंड में औसत वार्षिक वर्षा का क्या अंतराल है, यानी कि औसत वार्षिक कितना होती है झारखंड में, ठीक है ना। वार्षिक बात की जाए तो 100 से 200 सेंटीमीटर के बीच में वर्षा होती है। चलिए इस पर बहुत डिटेल चीज़ें हमने बताई है, इसलिए ये डिस्कशन करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए झारखंड में जो औसत वार्षिक वर्षा है 100 से 200 सेंटीमीटर के बीच होती है, इसलिए झारखंड में कैसा वन पाया जाता है ये पूछा जाएगा तो उष्णकटिबंधीय पतझड़ या फिर उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन पाए जाते हैं। देखिए जो वन सर्वेक्षण 2021 की जो रिपोर्ट आई थी उसके अनुसार झारखंड राज्य के कुल क्षेत्रफल के तेईस हजार सात सौ इक्कीस दशमलव एक चार वर्ग किलोमीटर जो क्षेत्र है, ठीक है ना, तो ये क्षेत्रफल याद रखना है। जो रिपोर्ट आई है 2021 की आईएसएफआर की, उसमें यह बताया गया कि कुल क्षेत्रफल के तेईस हजार सात सौ इक्कीस दशमलव एक चार वर्ग किलोमीटर जो क्षेत्र है उसमें क्या पाया गया था आपका वन पाया जाता है, ठीक है। और जो राज्य के कुल क्षेत्रफल का, पूरा जो राज्य है उसके कुल क्षेत्रफल का ये कितना प्रतिशत आता है तो 29.76% है। परंतु देखिए जो भी रिपोर्ट के अनुसार अगर बात किया जाए तो कितना होना चाहिए तो 33% होना चाहिए, लेकिन उससे भी कम है, 29.76% ही है। अब ये सब क्या है, मैं एक वन रिपोर्ट के ऊपर मैं जब वीडियो बनाऊंगा तो पूरा समझा दूंगा, ठीक है ना, बहुत अच्छे से समझा दूंगा। बस इतना जानिए कि कितना है पूरे प्रतिशत झारखंड के क्षेत्रफल का, तो 29.76% है। परंतु यह राष्ट्रीय वन नीति का लक्ष्य, जो नीति का जो लक्ष्य होता है कितना होना चाहिए हर स्टेट में बात किया जाए और इंडिया में भी कितना, तो कम से कम 33%, मतलब जो क्षेत्रफल है, जो भौगोलिक क्षेत्रफल है उसका 33% क्षेत्र में क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए। लेकिन है कितना, 29.76%। इसमें भी बहुत घपलाबाजी है, मैं बताऊंगा जब मैं वीडियो बनाऊंगा तब। खैर देखिए झारखंड के जो 24 जिले हैं, 24 जिलों में से झारखंड का 8 जिला ऐसे हैं जहां पर 33% से अधिक वन क्षेत्र, ये अच्छी बात है। आगे चलते हैं, इंडियन स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट के अनुसार 2021 का जो रिपोर्ट था, झारखंड के जो 4 जिले हैं, ठीक है ना, 4 जिले में कौन कौन सा जिला आपका, कोडरमा, लातेहार, लोहरदगा और पाकुड़ में वन क्षेत्र में नकारात्मक वृद्धि हुई है, यानी कि यहाँ पर वृद्धि हुई ही नहीं है। कौन कौन सा क्षेत्र है आपका, 4 क्षेत्र है। 4 क्षेत्र में कौन कौन, तो एक आपका कोडरमा हो गया, लातेहार हो गया, लोहरदगा हो गया और पाकुड़। ये चारों आपके जो ऐसे डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पर नकारात्मक वृद्धि हुई है। अब एक ऐसा भी जिला है झारखंड का जो आपका जिला है गोड्डा जिला, ठीक है ना, ये गोड्डे जिले में कितनी वृद्धि हुई है, तो वृद्धि दर शून्य है, यानी कि जीरो है, जीरो वृद्धि दर हुई है, कोई भी इंक्रीमेंट नहीं हुई है। कौन सा जिला, गोड्डा जिला। कोडरमा, लातेहार, लोहरदगा और पाकुड़ में नेगेटिव वृद्धि हुई है। उसके बाद जो 2021 की जो रिपोर्ट आई थी उसमें भारत के जो कुल वन है उस वन क्षेत्र का कितना प्रतिशत विस्तार झारखंड में, तो 3.32% विस्तार है। ये एकदम रट लीजिए ये सवाल, क्या पता मुझे लग रहा है ये रिपीट होगा जेएसएससी के किसी भी एग्जाम में, उत्पाद सिपाही हो चाहे सचिवालय हो चाहे एलडीसी का पेपर हो। झारखंड में प्रति व्यक्ति वन एवं वृक्ष आच्छादन उपलब्धता लगभग कितना हेक्टेयर है, तो 0.08% हेक्टेयर, क्योंकि अभी लेटेस्ट आपका जेपीएससी ये सवाल पूछ लिया इसलिए मैंने भी करवा दिया आपका।
आगे चलते हैं भाई, ज्योग्राफी से ही अब मैं हम लोग ज्योग्राफी पे निकल गए हैं। जो नौवीं पंचवर्षीय योजना थी, इस नौवीं पंचवर्षीय योजना के तहत कौन सी सिंचाई परियोजना चतरा जिले में संचालित है, ये आपको बताई है, बताना है आपको। तो चार आपका परियोजना यहाँ पर बताया गया है, कोकरो सिंचाई परियोजना, सदाबाह जलाशय परियोजना, भैरवा जलाशय परियोजना, गरही जलाशय परियोजना। तो सही उत्तर क्या होगा? गरही जलाशय परियोजना, ठीक है ना भाई। सही उत्तर क्या है इसका? गरही जलाशय परियोजना। आगे देखते हैं इसमें और बार क्या चीज़ें हैं। देखिए गरही जलाशय परियोजना कहाँ आपका है, तो चतरा में ही संचालित हुई है। <clears throat> बाकी <clears throat> जो भी ऑप्शन है उसको हम लोग देख लेते हैं। कोकरो सिंचाई जो परियोजना है उन्नीस सौ उन्नासी में, ये आपको याद रखना है, रांची जिला में संचालित है ये परियोजना। सदाबाद जलाशय परियोजना आपका पलामू में संचालित है। भैरवा जलाशय परियोजना उन्नीस सौ चौरासी में हजारीबाग और दोनों डिस्ट्रिक्ट को ये कवर करती है ये। गरही जलाशय परियोजना चतरा में संचालित है। और ये भी इंपॉर्टेंट है, कोनार जलाशय परियोजना गिरिडीह में पांचवी परियोजना के तहत, ये याद रखना है, जो पांचवी पंचवर्षीय योजना जो थी उसके तहत गिरिडीह में आपका कोनार जलाशय परियोजना का शुभारंभ किया गया था। When was the central tasar, यानी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, केंद्रीय तसर अनुसंधान व प्रशिक्षण केंद्र की स्थापना कब हुई थी? तो ये जो ईयर आपका याद रखना है 1964, ठीक है ना, एकदम कंफ्यूज मत होइएगा ऑप्शन देके, उन्नीस सौ चौंसठ, आठ सौ, उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ चौवन, उन्नीस सौ चौंतीस, लास्ट में एकदम हम चार ही रखे हैं इसीलिए। <clears throat> अब लेकिन तसर से सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट ये याद रखना है, हमने मिनरल्स के टॉपिक में बताया भी है आपका कि झारखंड एकमात्र, सॉरी झारखंड जो है आपका प्रथम स्थान रखता है, ठीक है ना, उत्पादन में, तसर उत्पादन में। आगे चलते हैं अगले सवाल पे, बहुत अच्छा सवाल और बहुत ईजी सवाल और फ्रीक्वेंटली जो आप देख रहे होते हैं किताबों में, जिसका सवाल का जो उत्तर आप शायद गलती दे दें। बेतला, ठीक है ना, बेतला जो राष्ट्रीय उद्यान की आप बात करते हैं, इसका फुल फॉर्म आपसे पूछ लिया गया इसमें। तो <clears throat> इसका जो फुल फॉर्म होगा bison elephant tiger leopard axis, option D. अब बात करते हैं, इसमें बहुत सारी चीज़ें फैक्ट है। झारखंड में केवल एक ही नेशनल पार्क है या फिर बोले तो राष्ट्रीय उद्यान है, और कितना वन्यजीव अभ्यारण्य है तो ग्यारह है, ठीक है। अब ये जो राष्ट्रीय उद्यान जो है उसके बारे में आप देख लीजिए। बेतला राष्ट्रीय उद्यान झारखंड का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है और जिसकी स्थापना कब हुई थी तो 10 सितंबर 1986 ईस्वी में की गई थी, ठीक है। लातेहार में स्थित है ये आपकी। 1932 में विश्व की पहली बाघ की जो है गणना की गई थी और उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में बाघ परियोजना की शुरुआत भी की गई थी, ठीक है ना। पलामू बाघ आरक्ष्य बाघों के संरक्षण हेतु झारखंड का एकमात्र टाइगर रिजर्व है, ठीक है। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए जो झारखंड में एकमात्र टाइगर रिजर्व है बाघों के संरक्षण के लिए जो बनाया गया, क्या कौ, कौन सा आरक्ष्य है वो, तो पलामू बाघ आरक्ष्य है ये, ठीक है। अब चलिए, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, कुछ प्रोजेक्ट है, कुछ परियोजनाएं हैं जो आपके फाइव ईयर प्लान से मैच करना, कौन सही है कौन गलत है आपको बताना। देखिए कोनार रिजर्वियर प्रोजेक्ट, ठीक है, कोनार रिजर्वियर प्रोजेक्ट कौन सी योजना की ये, कौन सी योजना में ये लाई गई थी कोनार रिजर्व परियोजना आपकी, किसी को पता है बताइए। <clears throat> देखिए भाई, जो कोनार रिजर्व परियोजना जो है आपकी फिफ्थ ईयर प्लान में, यानी कि पांचवी वर्षवर्षीय, पांचवी वर्षीय योजना, ठीक है ना, पांचवी पंचवर्षीय योजना में लाई गई थी। उसके बाद अमानत बैराज प्रोजेक्ट जो है आपकी, अमानत बैराज प्रोजेक्ट जो है आपकी, ये आपको लाई गई थी दसवीं पंचवर्षीय योजना में। और जो आपकी अनुराग रिजर्वियर प्रोजेक्ट है, ठीक है ना, अनुराग, हाँ सॉरी औरंगा, अनुराग बोल रहा हूँ, औरंगा रिजर्वियर प्रोजेक्ट जो है वो आपका सेवेंथ फाइव ईयर प्लान की ये पंचवर्षीय योजना में इनको लाया गया था या फिर इनका प्रारंभ किया गया था। तो क्या हो गया आपका, अमानत हो गया, सॉरी कोनार रिजर्वियर प्रोजेक्ट हो गया आपका पांचवी, यानी कि ए का क्या हो जाएगा टू, ठीक है। तो ऑप्शन देखते हैं ए का टू कहाँ है, ए का टू है ये, ठीक है, यानी यही ऑप्शन डी सही होगा, नहीं एक और भी है तो यहाँ से बात नहीं बनेगी, आगे देखते हैं। <clears throat> अमानत, देखिए यही तो हमने ऑप्शन रखा है कि आप अगर एक देख करके भी नहीं निकालिएगा, टाइम लगेगा आपका। अमानत बैराज प्रोजेक्ट, ठीक है ना, अमानत बैराज प्रोजेक्ट का अंदर दसवीं, यानी कि बी का वन होना चाहिए, तो ऑप्शन नंबर डी इसका आप सही हो जाएगा, आप पकड़ लीजिएगा। चलिए आगे चलते हैं। <clears throat> इसलिए कहें भाई क्वेश्चन बनाया है हम लोगों ने बहुत तगड़े से, ऑप्शन को भी शानदार रखा है। इंडियन स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट 2021 के अनुसार किस जिले में वन क्षेत्रफल में वृद्धि दर शून्य, यह हमने आपको बता दिया है। आपका जो गोड्डा है, ये मैंने एक्सप्लेनेशन, देखिए एक्सप्लेनेशन से ही टेस्ट में क्वेश्चन फंस गया था, और यकीन मानिए मैं अब भी देख पा रहा हूँ कि यार मैंने एक्सप्लेनेशन दिया और अभी मैं अभी जस्ट उसको फील कर पा रहा हूँ। देखिए यही फील होगा आपको एग्जाम में भी। विजुअल डिक्शनरी ऑफ योग पुस्तक, इसके मैं, मैंने एक्सप्लेनेशन नहीं डाले हैं। इसके रीज़न ये थे कि मैंने एक और टेस्ट में बुक्स एंड ऑथर के सवाल पूछे, तो उसमें बहुत सारे बुक्स एंड ऑथर का मैंने डाल दिया था, इसमें नहीं लिया, हालांकि मुझे ले लेना चाहिए पर कोई बात नहीं। चलिए आपसे पूछा गया कि विजुअल डिक्शनरी ऑफ जो यो योग है पुस्तक है, इसके लेखक कौन है आपसे पूछा गया है, तो इसका लेखक कौन था आप बता सकते हैं भाई? किन्हीं को पता है तो बताइए, क्या भाई किन्हीं को पता है कि नहीं है? देखिए एक तो अभिषेक आनंद जी हो गए इनके लेखक, या फिर जयंती मुखर्जी इनके लेखक हो गए, डॉक्टर आनंद कुमार ठाकुर जी हो गए, या फिर चित्रा सिंह हो गए। तो देखिए डॉक्टर आनंद कुमार जी जो है विजुअल डिक्शनरी ऑफ योग पुस्तक के लेखक है। <clears throat> अच्छा सवाल ये भी आपका। अंडर 15 एशियाई रेसलिंग चैंपियनशिप में झारखंड के किस खिलाड़ी ने जीत दर्ज करके कांस्य पदक प्राप्त किया? अगर नहीं दिखा तो मैं जूम कर दे रहा हूँ एक बार। देखिए पूछा गया है कि अंडर 15 एशियाई रेसलिंग चैंपियनशिप में झारखंड के किस खिलाड़ी ने जीत दर्ज करके कौन सा पदक आपसे पूछा गया, तो कांस्य पदक यानी कि ब्रॉन्ज मेडल की बात की जा रही है, किसने जीता? अनुपम सिंह, आदित्य कुमार, जावेद कुमार, अमर राय। तो देखिए आदित्य कुमार जो हैं इन्होंने कांस्य पदक जीता था आपका, ठीक है। आगे चलते हैं भाई, हो गया। अब आइए आर्ट एंड कल्चर के सवालों से भेंट करिए आप। बेदिया जनजाति में पुरुषों के वस्त्र जो होते हैं, परंपरागत जो वस्त्र चलते हैं, उस वस्त्र को क्या कहा जाता है? थेटी, पाचन, केरिया, सभी। तो याद रखिएगा केरिया। अब बेदिया जनजाति का पोस्टमार्टम हम आपका करवा देते हैं एक्सप्लेनेशन में। आइए एक एक चीज को देखते हैं। देखिए जो बेदिया जनजाति है, इस जनजाति के लोग स्वयं को वेद निवस या फिर वेदवानी कहते हैं, ठीक है। ये जो बेदिया जनजाति है, इनका मानना है कि इस जनजाति की जो उत्पत्ति है वेदों में लिखित चीज़ों के अनुसार इस जनजाति की उत्पत्ति हुई है, ठीक है ना। वेद में लिखित जो चीज़ है उसके अनुसार इस जनजाति की उत्पत्ति हुई है। ये लोग स्वयं को उच्च हिंदू वाले वर्ग के मानते हैं। ये झारखंड के अंतर्गत अल्पसंख्यक जनजाति है, ये भी पॉइंट याद रखना है। बेदिया जनजाति के जो लोग हैं अपने नाम के साथ बेड़िया या फिर मांझी की भी उपाधि लगाते हैं साथ के साथ, ठीक है। इसके बाद इनकी अगर प्रजाति की बात की जाए तो इस जनजाति का संबंध द्रविड़ प्रजाति समूह से है तथा इनकी भाषा सदानी है। इनका प्रमुख जो पॉपुलेशन आपको देखने को मिलेगा रांची, हजारीबाग, बोकारो जिले में। इसकी सामाजिक व्यवस्था के अंतर्गत बात की जाए तो इनमें कितने गोत्र हैं तो सात गोत्र होते हैं। इस जनजाति में सात गोत्रीय विवाह वर्जित है, ठीक है ना, सात गोत्रीय विवाह नहीं होती है। वधु मूल्य देने की प्रथा तो है, ठीक है, और इस वधु मूल्य का क्या कहा जाता है, डाली टका कहा जाता है। सबसे प्रचलित विवाह में बात किया जाए तो आयोजित विवाह है। और इस जनजाति में गांव के जो मुखिया उनको क्या कहा जाता है, प्रधान कहा जाता है या फिर महतो कहा जाता है या फिर ओहदार भी कहते हैं, ठीक है। प्रमुख पैसा अगर बात किया जाए जो इनका आर्थिक व्यवस्था जो डिपेंडेंसी है ये कृषि के ऊपर है। सूर्य देवता जो है इनके हो गए प्रमुख। और देवता की बात की जाए तो लोग जो होते हैं सूर्याई पूजा करते हैं, देवता सूर्य हो गए, सूर्य की पूजा करना। धार्मिक प्रधान को पाहन कहते हैं, पूजा स्थल को सरना सरना कहते हैं। यहाँ वार्षिक नाच का आयोजन किया जाता है और उस नाच जो आयोजन किया जाता है उस मैदान को अखरा भी कहते हैं। इस जनजाति में देखिए यहाँ पे बताया गया है कि इस जनजाति में जो पुरुष का परंपरागत वस्त्र होता है उसे केरिया कहा जाता है या काछा कहा जाता है या फिर भगवा भी कहा जाता है, ठीक है। जबकि महिलाओं के परंपरागत वस्त्र को क्या कहा जाता है, ठेठी कहा जाता है। अगर कट रहा तो मैं आपको एक बार इधर कर दूं, देखिए जो महिलाओं के परंपरागत वस्त्र उनको हम क्या कहते हैं, ठेठी कहते हैं, ठीक है। और पाचन भी कहा जाता है। इनके प्रमुख पर्व में छठ पूजा हो गया, दीपावली हो गया, दशहरा हो गया, सोहराय हो गया, कर्मा और आदि पर्व हो गया। मोस्टली मुझे लग रहा है कि छठ पूजा आपसे आपको रिलेट करके पूछेगा बेदिया जनजाति में। दैट्स ऑल, बेदिया जनजाति खत्म। अगला सवाल देखिए, बहुत अच्छा सवाल, कोरा जनजाति में ओड़ा का संबंध किससे है? ओड़ा का मतलब क्या है कोरा जनजाति में? गोत्र, वधु मूल्य, घर या फिर विवाह। देखिए जो घर होते हैं ना, कोरा जनजाति के लोग क्या कहते हैं उसे ओड़ा कहते हैं। तो चलिए कोरा जनजाति को भी खत्म कर देते हैं आज आपका। देखिए कोरा जनजाति जो आपका प्रोटो ऑस्ट्रेलाइट प्रजाति से संबंधित है, परंतु रिजले जो महोदय हैं उनके अनुसार इनका संबंध द्रविड़ समूह से भी। तो देख लीजिएगा एग्जाम में अगर रिजले साहब के अकॉर्डिंग बात की जाए तो द्रविड़ समूह से टिक करिएगा, लेकिन नॉर्मली रहा बात तो ये कौन से प्रजाति है, तो प्रोटो ऑस्ट्रेलाइट प्रजाति समूह से संबंधित रखते हैं। मैं एक लेक्चर लाऊंगा केवल जनजाति के ऊपर में, ये सब प्रजाति क्या हो गया, द्रविड़ प्रजाति समूह ये सब क्या हो गया, कैसे इसका डिवीजन किया जाता है, इसके बारे में समझा करके पूरी जनजाति की भी मास्टर वीडियो में खत्म कर दूंगा। JSSC CGL के पहले ही करूंगा दोस्त। भाषा इस जनजाति की जो है कोरा है, जो ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषा परिवार से संबंधित है, ठीक है ना। क्या है इसकी भाषा, तो कोरा है, ठीक है, याद रखना है आपको।
इन्हें दागर जनजाति के नाम से भी जाना जाता है। इन्हें किस जनजाति के नाम से जाता है? दागर जनजाति के नाम से भी जाना जाता है। मैक्सिमम जो पॉपुलेशन इसकी हजारीबाग, धनबाद, बोकारो, सिंहभूम, संथाल परगना है। रिजले महोदय ने इस जनजाति को कितने उपजातियों में विभाजित किया है? सात उपजातियों में विभाजित किया है। ये लोग गोत्र को गुष्टी कहते हैं एवं घर को देखिए ओड़ा कहते हैं, ठीक है। युवागिरी जो है यहाँ पे होते हैं जो गितियोरा कहते हैं, इनमें भी वधु मूल्य देने की परंपरा है और वधु मूल्य को क्या कहा जाता है? पोन कहा जाता है। इनमें शमगोत्री विवाह वर्जित है। सर्वाधिक प्रचलित विवाह कौन सी है? तो आयोजित विवाह है, ठीक है ना, विवाह रूप से आयोजित विवाह है। इस जनजाति का सर्वश्रेष्ठ गोत्र कच्छ गोत्र होता है, मतलब जो इस जनजाति के जो जो ऊंचे लोग अपने आप को उच्च दर्जे के मानते हैं, कच्छ गोत्र में जो लोग आते हैं, और सबसे नीचे जाति के किनको माना जाता है? नीचे वर्ग में माना जाता है जो कोरा जनजाति के, तो वो कौन है आपका? वो आपका, और सबसे नीचा निकृष्ट जो है गोत्र बट कोई गोत्र होता है, ठीक है ना, बट्टू कोई गोत्र होता, बट्टू कोई गोत्र होता। सबसे उच्च क्या हो गया आपका? कच्छ गोत्र। और अंतिम आपका इस जनजाति के जो ग्राम प्रधान होता है उनको क्या कहा जाता है? महतो कहा जाता है। अच्छा, और भी चीज़ें हैं भाई कोरा जनजाति के बारे में देख लीजिए। इस जनजाति के लोगों में गोदना बनवाने की प्रथा है और इसके बारे ऐसा बताया जाता है कि ये गोदना में कि आप स्वर्ग में आए हैं या फिर नर्क में हैं, आप कैसे पहचानेंगे किन्हीं को, तो उसके लिए है ये सब गोदना वगैरह का जो भी सिस्टम है जो आप आज टैटू जिसे बोलते हैं। इस जनजाति के लोग का जो मुख्य पैसा है जो क्या है, कार्य करना, मिट्टी कोड़ना, ठीक है ना, और ये कोड़ना से ही, ठीक है ना, इस कोड़ना, इस कारण इस जनजाति का नाम देखिए, इस जनजाति का नाम कोड़ना से, कोड़ा से ही इसका क्या पड़ गया, कोरा जनजाति, ठीक है। धार्मिक व्यवस्था के अंतर्गत इस के अंतर्गत जो धार्मिक प्रधान होता है उनको क्या कहा जाता है, बैगा कहा जाता है। और प्रमुख त्यौहार जो इस जनजाति के अंतर्गत है, सवा लाख की पूजा, काली पूजा, नवाखानी, बागेश्वर पूजा और ग्राम देवता की पूजा होती है इसमें मेनली, ठीक है ना, भगवती दाय और सोहराय आदि, ये सभी मेन त्यौहार आपके। चौबीसवां सवाल आपका इजी सवाल है आपका ये भी, नागफेनी का राजमहल कहाँ स्थित है आपसे पूछा गया है, ठीक है। नागफेनी का राजमहल कहाँ स्थित है, तो सिसई जो है आपका है नागफेनी का राजमहल स्थित है। आगे चलते हैं, ऑप्शन ए होगा इसका सही उत्तर। पच्चीसवां सवाल बहुत अच्छा सवाल है, आपसे मंदिर दिया गया है और मंदिर का लोकेशन मैच करना है आपको। देखिए चिंतामणि मंदिर कहाँ स्थित है, किन्हीं को पता? देखिए पालकोट में चिंतामणि स्थित है। अंजन धाम मंदिर मंदिर वेरी वेरी, तो चलिए हम लोग निकाल लेते हैं ए का तीन, ए का तीन कहाँ, तो देखिए ये भी ए का तीन, ये भी ए का तीन, ये भी ए का तीन, बात नहीं बनेगा। बी का निकालते हैं, या फिर चलिए हम लोग डी का ही डायरेक्ट निकालते हैं। क्या है, हराडी टेम्पल। हराडी टेम्पल कहाँ है आपका, हराडी टेम्पल आपका कहाँ है, तो आपका तमाड़ में, रांची में, रांची का जो तमाड़ वाला इलाका जो है एकदम दक्षिण वाला सेक्टर, ठीक है, वहीं पे मिलेगा आपको हाराडी टेम्पल। तो डी का फोर, तो ए का थ्री ऐसे निकालिए, देखिए ए का थ्री और डी का टू, ये पकड़ा गया ना। अच्छा एक और है, ए का थ्री और डी का टू, अभी भी कंफ्यूजन। देखिए ऑप्शन की क्वालिटी देखिए सर, खुद मैं बनाया हूँ इन सब चीज़ों को। अब एक और निकालना पड़ जाएगा, अगर एक नहीं पता रहेगा तब नहीं निकाल पाइएगा, फिर तुक्का खेलिएगा। तो यहाँ खेल सकते हैं, देखिए एक और दो में अब आपको खेलना, तो फिफ्टी परसेंट में आपको तुक्का लेना भी चाहिए।
अंजन धाम मंदिर, अंजन धाम मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये तो इजी हो गया, अंजन विलेज में ही स्थित है, तो बी का वन, तो बी का वन ये हो गया इसका सही उत्तर ऑप्शन सी, ठीक है। ये बी का फोर दिया हुआ है यहाँ पे। बाकी जो बच गया आपका मदन मोहन मंदिर आपका बोड़ैया में हो जाएगा, यानी कि सी का फोर हो जाएगा, तो सी का देखिए ये फोर है, ठीक है ना, तो ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं पच्चीसवां सवाल, छब्बीसवां सवाल पे। चर्च से क्वेश्चन पूछा गया आपका कि नवाडी में जो स्थित है रोमन कैथोलिक चर्च, इसकी स्थापना कब हुई थी, आपसे ईयर पूछ लिया गया। देखिए रोमन कैथोलिक चर्च बहुत सारे हैं, इसमें कंफ्यूजन होता है। 1911 में जो आपका नवाडी में जो स्थित है रोमन कैथोलिक चर्च, उसकी स्थापना 1911 में हुई है। तो पांच आपको याद रखना ही पड़ेगा, Roman Catholic, Roman Catholic, Roman Catholic, Roman Catholic, Roman Catholic, ठीक है। जो चाईबासा में है उसकी स्थापना अठारह सौ उनहत्तर में हुई, जो खूंटी में उसकी स्थापना अठारह सौ अंठानवे में, खतकई में जो है उसकी अठारह सौ निन्यानवे में, नावा टोली में उन्नीस सौ एक में और नावाडी में जो है उसकी स्थापना उन्नीस सौ ग्यारह में हुई है। बाकी कुछ और चर्च देख लीजिए, संत मेरी चर्च जो पुरुलिया रोड रांची में है उन्नीस सौ नौ में स्थापना हुई है। संत पॉल चर्च रांची में स्थित है अठारह सौ तिहत्तर में। G L church Christ church जो रांची में स्थित है अठारह सौ पचपन में, सबसे पुराना चर्च यही हो जाएगा। The society of the propagation of gospel church जो आपकी खूंटी में स्थित है अठारह सौ उनहत्तर में। That's all. अगला सवाल यहाँ भी मैच द फॉलोइंग में बहुत अच्छा सवाल है। यहाँ पर आपको लोकगीत का इधर नाम दे दिया गया है और इधर अवसर दिया गया है, तो बताना है कि जो आपका अवसर में क्या, कौन से अवसर में कौन सी लोकगीत गाई जाती है, ठीक है। देखिए इस तरह का सवाल आएगा एग्जाम में ना तो फंसिएगा, बहुत ईजी लेवल। देखिए आपका एग्जाम ईजी रहेगा, लेकिन जो आप तैयारी कर रहे हैं ना बहुत अच्छे लेवल पे आप तैयारी कर रहे हैं, जो टेस्ट लगा रहे हैं आप लोग। कजली, आप बताइए कजली किस त्यौहार पे गाया जाता है? आपको याद है वर्षा ऋतु के समय में कजली लोकगीत गाई जाती है। ओंधी लोकगीत मैंने बता रखा है, ये सब बहुत टेस्ट जो पूरा लगाया है उनको तो ये सब याद हो गया होगा, ठीक है ना। तो बी का क्या हो जाएगा, ये विवाह के समय गाया जाता है, ठीक है, वेडिंग टाइम। अब बोलिएगा सर एक और विवाह का यहाँ ऑप्शन है, यहाँ जैसे ये देखिए यहाँ, लेकिन जो विवाह दिया गया है स्त्री द्वारा डांस किया जाता है, लेकिन यहाँ ऐसा कुछ नहीं, यहाँ विवाह के समय डांस किया जाता है केवल, ठीक है ना। ओंधी में मैं थोड़ा सा जूम इन करूँ, ठीक है। तो ओंधी का हो गया, कजली हो गया आपका क्या, बी सॉरी ए का टू हो गया ड्यूरिंग रेनी सीजन में, ए का टू, चलिए ऑप्शन खोजते हैं, ए का टू तीन ऑप्शन है तो बात नहीं बनेगी। बी में आते हैं, बी में हमने बताया था क्या ओंधी, ओंधी किस में, तो विवाह के समय में, तो बी का थ्री तो अब शायद बन जाना चाहिए, ए का टू बी का थ्री देखिए, और यहाँ भी बन रहा, तो अभी भी दिक्कत है। तो चलिए एक और निकाल लेते हैं हम लोग, झंझाइन ही निकाल लेते हैं। तो जो डी है आपका झंझाइन जो लोकगीत है ये किस अवसर पे गाया जाता है, तो स्त्रियों द्वारा, याद करिए मैंने बताया था झंझाइन गीत के बारे में मैंने बताया है दोस्त, स्त्रियों द्वारा नहीं था, वो आपका कौन था, डोमकच था, याद करिए डोमकच जो था आपका स्त्रियों द्वारा विवाह के समय गाया जाता है, यानी सी का वन हो जाएगा। देखिए मैं भी भूल रहा था लेकिन ये याद आ गया डोमकच। झंझाइन आपका होता है जन्म संबंधी अवसर पर, ठीक है, याद रखिएगा झंझाइन जो होता है जन्म, तो डी का फोर सी का वन, डी का फोर सी का वन किसमें है, अभी इन दोनों में चेक करना है केवल, डी का फोर सी का वन यही है, डी का फोर सी का वन यहाँ भी है, लेकिन यार ऑप्शन एक दो मतलब मैच कर गया, सॉरी सॉरी, ये दोनों ऑप्शन एक हो गया, ये दोनों सही होगा, ठीक है ना, इसको आप ठीक कर लीजिएगा। तो ऑप्शन सी और ऑप्शन ए दोनों मैंने ऑप्शन दे दिया, इसको ठीक कर लीजिएगा, कोई नहीं मैं इसको भी टेस्ट में ठीक कर दूंगा। देखिए इस तरह का ही बस टेस्ट सीरीज में आपको गलती है, तो आप समझ सकते हैं ये माइनर सा मिस्टेक है, जेएसएससी तो इसे भी बवंडर मिस्टेक करता है आंसर की में। अगले सवाल पे आते हैं, Which of the following pairs is wrong, कौन सा पेयर गलत दिया है आपको बताना है। देखिए ये आपका मेनली संथाल जनजाति का मैंने लिया, कितना आपको याद है, मैंने करवा दिया संथाल जनजाति टेस्ट में भी और यूट्यूब पे भी। जोग मांझी का मतलब है कि संथाल समाज के आचरण पर निगाह रखने वाला, ठीक है। गोड़ेत का मतलब संथाल समाज का धार्मिक प्रधान, ये भी सही है। मांझी का मतलब क्या होता है, संथाल ग्राम के ग्राम पंचायत का प्रधान, ये भी सही है। नहीं गोड़ेत, देखिए गोड़ेत तो गलत है ना यार, गोड़ेत कहाँ, संथाल समाज का धार्मिक प्रधान थोड़े होता है, यानी कि ये ही गलत है आपका ऑप्शन नंबर बी। प्राणिक बिल्कुल सही है, मांझी का सहायक ही होता, तो ऑप्शन बी उसका सही हो जाएगा। What is comb cut, comb cut क्या है, कम्ब कट कम क्या, एक चित्रकारी है ये, ठीक है, चित्रकारी है, नृत्य शैली धातु शिल्प नहीं है, ये इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। आगे चलिए तीसवां सवाल, करम पर्व जो अभी लेटेस्ट कल ही आपका कर्मा पूजा था, इसलिए मैंने ये सवाल भी डाला है लेटेस्ट। करम पर्व से आपका कौन सा कथन सत्य नहीं है, आपको बताना है सत्य नहीं है, कौन सा कथन सत्य नहीं है ये आपसे पूछा गया, तो कंफ्यूज नहीं होना कि ऑप्शन में क्या आप टिक कर रहे हैं और क्वेश्चन क्या पूछा गया है ये आपको पता ही नहीं है। देखिए क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है आपसे कि कर्मा पर्व के द्वारा कौन जो भी बातें यहाँ लिखी गई कौन गलत लिखी गई। इस पर्व में भाई के जीवन की कामना हेतु बहन द्वारा उपवास रखा जाता है। कमेंट करिए भाई, मैं लाइव सेशन में देख रहा हूँ कि कितने लोगों का सही उत्तर आ रहा है, बहुत कम लोगों का है, तो ये सही है। यह भाई बहन की प्रेम की पर्व बिल्कुल, इस पर्व के दौरान रात भर नृत्य गान का कार्यक्रम किया जाता है बिल्कुल। यह पर्व वैशाख माह में बिल्कुल गलत बात है, यह वैशाख माह में नहीं होता है, भादों का अभी जो एकादशी के दिन में कल था जो आपका, ठीक है, तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। <clears throat> चलिए कितने सही हुए हैं अभी तक तीस में बताइए। करेक्ट आपको फॉलोइंग मैच मिलान करना है आपको विनोद चंद्र पांडे जी के द्वारा। देखिए राज्यपाल का नाम दिया गया है और टेन्योर से आपका सवाल पूछा गया, ठीक है। विनोद चंद्र पांडे, ठीक है ना, कार्यवाहक राज्यपाल जो मैंने आज एक्सप्लेन किया है, तो 2000 नहीं 2002 कैसे हो जाएगा, बिल्कुल हाँ 2002 होगा, ये सही है। तो वन का बी, तो देखिए वन का बी, वन का बी और भी है क्या, वन का बी, ये भी है वन का बी, तो काम नहीं बनेगा। आगे चलते हैं, वेद प्रकाश मारवा, देखिए ये सब वीडियो देखिएगा मेरा गवर्नर वाला बहुत अच्छे से बताया। वेद प्रकाश मारवा जो ईयर हो जाएगा 2004, तो टू का ए, देखिए टू का ए और यहाँ भी टू का ए मिल रहा है, तो इन दोनों में अब कन्फ्लिक्ट है। आगे चलते हैं, द्रौपदी मुर्मू ईजी हो गया आप तो 2015 कि 2021 बताइए, 2021 होगा तो थ्री का क्या होना चाहिए डी। अब देखिए थ्री का डी क्या है, ये ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही हो जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग बत्तीसवें सवाल पे, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। चलिए बत्तीसवां सवाल आपसे क्या पूछा गया देखते हैं। देखिए क्वेश्चन पूछा गया है कि झारखंड के देखिए झारखंड के जो प्रथम राज्यपाल रहे प्रथम प्रभात कुमार को, ठीक है ना, पद एवं गोपनीयता की शपथ झारखंड उच्च न्यायालय के, झारखंड उच्च न्यायालय के किस तत्कालीन मुख्य न्यायाधीश ने दिलवाई थी? एकदम पीजीटी के टाइप का सवाल हमने रख दिया, वो रिसेंटली पूछे और हमने पहला गवर्नर का क्वेश्चन पूछ लिया आपसे, ठीक है ना। अब मैं एक बार जूम इन कर दूं, देख लीजिए क्वेश्चन क्या है। देखिए जेएसएससी पीजीटी क्या पूछा आपसे, सीपी राधाकृष्णन के बारे लेटेस्ट बारे लेटेस्ट पूछा उन्होंने, हमने जस्ट उसका अपोजिट कर दिया, पूरा हिस्टोरिकल पास्ट में जाकर पूछ लिया, ठीक है। अब इससे क्या है कि आपकी चीज़ें पूरी तगड़े वे में तैयारी होगी। न्यायमूर्ति विनोद कुमार गुप्ता जी ही थे उस समय, तो इसका उत्तर सही हो जाएगा ऑप्शन ए। ज़्यादा पढ़ के टाइम वेस्ट करने से फायदा नहीं है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये जितने भी विधानसभा में जितनी भी महिलाएं हैं, सॉरी जितनी भी विधायक महिलाएं हैं, उनका नाम आपको याद होना चाहिए और वो किस विधानसभा क्षेत्र से विधायक है ये भी याद होना चाहिए। तो हमने टोटल ग्यारह महिलाओं का लिस्ट दे दिया है। अपर्णा सेन गुप्ता का संबंध किस विधानसभा क्षेत्र से है? तो निरसा, ये इसका सही उत्तर हो जाएगा निरसा, ऑप्शन बी। तो देखिए सारे विधानसभा क्षेत्र के बारे में चलिए हम लोग देख लेते हैं एक एक करके। पांचवें विधानसभा क्षेत्र में महिला जो विधायक है, जो आपका यह विधायक का नाम हो जाएगा, इधर विधानसभा क्षेत्र और इधर कौन सी पार्टी से है। देखिए पुष्पा देवी छत्तरपुर में बीजेपी पार्टी से, अपर्णा सेन गुप्ता निरसा से बीजेपी पार्टी से संबंधित है, जोबा मांझी मनोहरपुर से वेस्ट सिंहभूम वाला इलाका झामुमो से संबंधित है, पूर्णिमा नीरज सिंह झरिया धनबाद कांग्रेस से आपका पार्टी से, सविता महतो ईचागढ़ झामुमो से है, अंबा प्रसाद बड़का गांव कांग्रेस से है, सीता सोरेन जामा आपका कौन सा पार्टी से, झामुमो से है, ठीक है ना। उसके बाद शिल्पी नेहा तिर्की मांडर से कांग्रेस से है पार्टी से, सुनीता चौधरी रामगढ़ से है, आजसू पार्टी से संबंधित है, और नीरा यादव कोडरमा बीजेपी से है, दीपिका पांडे महागामा और कांग्रेस से। तो ये सारा याद रखना है दोस्त, एक भी आपको भूलना नहीं है इसमें। आगे चलिए आगे बात करते हैं। सवाल क्या पूछा गया है कि चौंतीसवां सवाल पूछा गया है कि झारखंड के लोकसभा के चौदह सीटों में, ठीक है ना, लोकसभा में कितना सीट है झारखंड की, तो चौदह सीट है, चौदह में पाँच सीटें किसके लिए आरक्षित है, अनुसूचित जनजाति के लिए, ठीक है। और आपसे पूछा गया कि जो अनुसूचित जाति है उनके लिए कितने सीटों का आरक्षण है, तो इजी सवाल है दोस्त ये तो आपका जीरो वन, इसका एक सीट ही आरक्षित है, ठीक है ना। चलिए बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट। ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा, एक सीट आरक्षित है अनुसूचित जाति के लिए। जो झारखंड राज्य में उसमें विधानमंडल की व्यवस्था कैसे है, विधानसभा विधान सॉरी क्या बोल दिया भाई, हाँ, जो झारखंड राज्य है उसमें विधानमंडल की कैसी है, एक सदनीय, एक सदनीय ही है ना, विधानसभा ही है। लेकिन अब बिहार में क्या है, द्विसदनीय, विधानसभा विधान परिषद है। जो झारखंड राज्य है विधानसभा में सदस्यों की कुल संख्या कितना, बिरासी। बिरासी कैसे है, इक्यासी क्या होता है आपका निर्वाचित होता है और एक क्या होता है मनोनीत एंग्लो इंडियन होता है, ठीक है ना, जिसमें इक्यासी सदस्यों का प्रत्यक्ष निर्वाचन होता है, इलेक्शन होता है, और एक को क्या करता है एंग्लो इंडियन को चयन करता है, कौन, आपके राज्यपाल। झारखंड विधानसभा की कुल सीट में, ठीक है ना, विधानसभा में जो कुल सीट है कुल सीटों में से 9 सीटें जो हैं आपकी आरक्षित होते हैं, ठीक है ना। किसके लिए 9 सीटें आरक्षित होते हैं? अनुसूचित जातियों के लिए। और 28 सीटें किसके लिए आरक्षित होते हैं? तो अनुसूचित जनजातियों के लिए। तो 28 और 9 सीट तो आपका आरक्षित हो गया। 9 किसके लिए? अनुसूचित जातियों के लिए, और 28 किसके लिए? अनुसूचित जनजातियों के लिए, ठीक है। और 9 सीटें अनुसूचित जातियों के लिए। झारखंड राज्य में राज्यसभा के लिए, ठीक है ना, झारखंड राज्य में राज्यसभा के लिए कित-, राज्यसभा के लिए कितनी? 6, और लोकसभा के लिए कितना सीट है? तो 14 सीट है, ठीक है, निर्धारित है। 14 सीट में अभी आपको पता चली गया अनुसूचित जनजाति के जाति के लिए 1 है और अनुसूचित जनजाति के लिए 5 आरक्षित है। राज्य का अगर पूछ लिया जाए सबसे बड़ा संसदीय क्षेत्र कौन है तो पश्चिम सिंहभूम है, और सबसे छोटा संसदीय क्षेत्र पूछ लिया जाए तो चतरा आपका, ठीक है। उसके बाद राज्य में जो आपका गुमला और लोहरदगा, ये दो ऐसे क्षेत्र हैं, या सॉरी दो ऐसे जिले हैं जो सारे विधानसभा का जो भी क्षेत्र है ना, विधानसभा, सभी विधानसभा क्षेत्र, जिनके सभी विधानसभा क्षेत्र कौन कौन से, नाम याद रखिएगा, लोहरदगा और गुमला, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। लोहरदगा और गुमला, गुम, गुमला दो ऐसे जिले हैं जिनके सभी विधानसभा क्षेत्र, जिनके सभी विधानसभा क्षेत्र अनुसूचित जनजाति हेतु आरक्षित हैं। अनुसूचित जनजाति हेतु क्या है, ये आपकी आरक्षित है। पैंतीसवां सवाल पूछा गया है कि झारखंड में गुप्तकालीन अवशेष जो है निम्नलिखित में से किस स्थल से मिले हैं? चक्रधरपुर, भगवानपुर, इतखोरी और सिलवार। इजी क्वेश्चन है, इसका डिटेल आपको एक्सप्लेनेशन नहीं किया हूं क्योंकि इस पे मैंने 8 घंटे का लेक्चर ही दिया है यूट्यूब पे झारखंड की कंप्लीट इतिहास के ऊपर। इतखोरी इसका सही उत्तर होगा, तो आप वीडियो देखिएगा। और होप सो बहुत स्टूडेंट ने देख भी लिया, नोट्स भी ले लिया उन्होंने। आगे चलते हैं छत्तीसवां सवाल पे, झारखंड के रांची में, ठीक है ना, रोलेट एक्ट का विरोध किसने किया था? यह भी हिस्ट्री का सवाल है, इसको भी बहुत डिटेल एक्सप्लेन किया, डायरेक्ट इसका हम आंसर बताएंगे। बारेश्वर सहाय और गुलाब तिवारी जी ने किया। देखिए नोट्स में लिखा हुआ सेम एज इट इज. पहाड़िया विद्रोह, इसको भी हमने डिटेल करवाया है टेस्ट नंबर 3 या 4 में, ठीक है, एक्सप्लेनेशन के साथ। तो इसमें भी हमने कोई एक्सप्लेनेशन इसलिए नहीं रखा। देखिए पहाड़िया विद्रोह का आपसे पूछा गया कि दूसरा चरण 1778 में किनके द्वारा स्टार्ट किया गया था? जगन्नाथ देव, ठीक है ना, इजी सवाल है ये सब। तो देखिए यही सब इजी सवाल को आपको सही करके आना एकदम। 1942 में कहाँ के आदिवासियों ने कर ना देने का आंदोलन चलाया था? ठीक है, 1942 का जो आंदोलन हुआ था उसमें आदिवासियों ने कर ना देने का आंदोलन चलाया था, कहाँ से वो थे? दुमका से थे, सिंहभूम से थे, पलामू से थे या हजारीबाग? तो याद रखना सिंहभूम इसका सही उत्तर होगा। सिंहभूम से कर ना देने का इन्होंने आंदोलन चलाया। तो उन्नीसवां सवाल, जयपुर सॉरी जयपाल सिंह के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? देखिए 1928 में एम्स्टर्डम में हुई नौवें ओलंपिक खेल में वो हॉकी टीम के कैप्टन थे, बिल्कुल सही बात है ये तो भाई, ठीक है ना। आपसे लेकिन पूछा क्या गया भाई, आपसे पूछा गया है कि कौन सा कथन सत्य है, तो चलिए ये तो सही है, और भी देख लेते हैं। जयपाल सिंह को मरांग गोम की उपाधि मिली, ये भी सही है। 1950 में झारखंड पार्टी का गठन किया, ये भी सही है, यानी कि इनमें से सभी सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। अंतिम सवाल झारखंड के किस जिले को मैट्रिस्ट पैराडाइज के नाम से जाना जाता है? रांची को, लोहरदगा को, धनबाद को या फिर रामगढ़ को? इजी सवाल है। देखिए पाँच छः सवाल इतना इजी था कि आप में से सभी लोग बनाए होंगे। रांची को बोला जाता है मैट्रिस्ट पैराडाइज ऑफ पैराडाइज के नाम से जाना जाता है। देखिए पाँच छः सवाल से सात सवाल तक, सात सवाल हो सकता है आपको सात ऐसे मिले जो एकदम टिप में बने होंगे आपके, इसलिए मैंने रखा है कि पच्चीस से छब्बीस सही कर पाएंगे आप इस टेस्ट सीरीज में। ठीक है भाई, चलिए मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।